हाय गाइस, कैसे आप लोग? बढ़िया। Just wait for a second, एक बार वॉइस चेक करते हैं, वॉइस प्रॉपर है कि नहीं है, देन शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। तो कैसे हैं आप लोग? और अभी कैसे चल रही है पढ़ाई लिखाई चल रही है? बढ़िया। एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा वेट भी कर लेते हैं सब लोग का आने का और स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। तो रात के बज चुके हैं दस, सवा दस हो गए हैं आपके, और आपका आज डेट कौन सा है? आपका है पंद्रह मई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, खूबसूरत, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। चलिए भाई, सभी का बहुत स्वागत है। Good evening, good evening, good evening to all of you. <clears throat> तो भाई कैसे हैं आप लोग? सुपर हैं। तो पंद्रह मई है आपका, और आपका जो सिलेबस है वो जैसे मैंने आपसे कहा था कि आपका ये जो Basic Science & Engineering है ये आपका फुल फ्लेज में चल रहा है, यानी कि जो हमने प्लान किया था जुलाई और लास्ट और अगस्त फर्स्ट वीक में, मुझे लग रहा है ये पहले खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो अच्छी बात है, खत्म होगा तो प्रैक्टिस बैच स्टार्ट कर देंगे। प्रैक्टिस बैच में आपका फिर एमसीक्यूज, क्वेश्चंस, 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 आपका हर एक तरीके से, फिर आपको गाइडेंस वगैरह जो कुछ रहेगा सब कुछ मिलेगा आपको। ठीक है, तो एक बहुत ही फुल फ्लेज में चली चल रही है और आपके सपोर्ट आपके प्यार से ही चल रहा है, क्योंकि आप लोग हैं तभी हम पढ़ा रहे हैं, नहीं तो आप होते तो किसको पढ़ाते हम। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। और आपका चल रहा है CRO। Good evening, good evening Alok भैया, ज्ञान प्रकाश मिश्रा जी, ताहिर साहब, आप सभी का बहुत स्वागत है। ठीक है, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं एक दो मिनट और, बाकी जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे ताकि आपका समय बचे, आपका समय वेस्ट ना हो, क्योंकि आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ ना कुछ हो लेकिन समय बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए है। तो सिलेबस का एकदम जबरदस्त फुल फ्लेज चल रहा है आपका, बहुत बढ़िया। आगे सब लोग स्टार्ट किया जाए, अगर आ गए हो तो स्टार्ट किया जाए। सॉरी, आप लोग का डिनर हो गया? डिनर नहीं, डेली मुलाकात हो रही है ना आपसे, डेली मुलाकात हो रही है, डेली मुलाकात हो रही है। ये जद्दोजहद जो भीड़ आप भाड़ की आपकी है, जो ये जिंदगी आपकी है, इसमें ठहराव आएगा पेपर के बाद और सिलेक्शन के बाद। सबसे इंपॉर्टेंट बात है सिलेक्शन के बाद, पेपर तो होता ही रहेगा, सिलेक्शन के बाद ठहराव आएगा, ये जरूरी है आपका। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं। आज सब लोग आ चुके हैं और शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। और आप सभी का बहुत स्वागत है, जो ऑफलाइन देख रहे हैं आपका भी स्वागत है, और जो ऑनलाइन देख रहे हैं वो तो स्वागत उनका ही है। तो हमने अभी तक जो कवर कर लिया है आपका मेजरमेंट टॉपिक जो आपका है वो कवर कर लिया है, और मैंने आपको ये सिलेबस दिखाया था, आपको अगर याद हो तो मैंने कहा था कि आपका ये आरआरबी जेई का सिलेबस जो कि आपका अठारह में हुआ था और जो कि इस बार भी रहेगा, इसका सिलेबस और आपका मेजरमेंट का सिलेबस आप देख लोगे तो आपको डिक्टो मैच करेगा।
एक एक लाइन मैच करेगी आपकी, ठीक है। तो ये तो बात ही है, बाकी कितना पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है वो डिपेंड करता है आपका एग्जाम ओरिएंटेड आपका रहता है, चीजें जो भी रहती हैं। ये आपका 35 का है, ये पूरा आपका सिलेबस है, तो आपका सिलेबस पूरा अब फिजिक्स फंडामेंटल स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा उसको भी पढ़ लेते हैं। फिर आपका बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स और आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बचेगा, ये हम लोग करेंगे आपका जून में, जून में 5 जून या 6 जून या 10 जून से आपका। अरे वाह आलोक भैया, सर कॉलेज में कुछ समझ नहीं था बट अभी समझ में आया, आपके लिए लॉट ऑफ thanks. चलिए thank you so much, thank you so much. अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, सिलेक्शन होगा तो मुझे और मजा आएगा। तो एनीवे जो भी है, तो आपका जून में कई लोग और ज्वाइन करने वाले हैं स्टूडेंट्स, कई लोगों ने डिमांड की थी, तो मैंने कहा ठीक है भाई जून में तो फिर आपका बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स और आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो आपका ये टॉपिक है ना, ये हम करेंगे जून में स्टार्ट, ताकि बहुत सारे बच्चे लाइव जो है वो पढ़ पाए मुझसे, उनकी बड़ी इच्छा है इस चीज के लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो आपका सीआरओ चल रहा था, सीआरओ आपका जो टॉपिक था ये आपका आज हम वाइंड अप करेंगे, थोड़े से जो टॉपिक बचेंगे वो भी आपका कल तक में वाइंड अप हो जाएगा। उसके बाद आपका चलेगा ट्रांसड्यूसर, फिर आपका एलसीडी एलईडी पैनल, और आपका ये पूरा जो आपका मेजरमेंट है इसको वाइंड अप कर देंगे बहुत अच्छे से, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चंस की जो हमने पढ़ा था सीआरओ में। तो अगर आपको याद हो सीआरओ में हमें, अच्छा हाँ, एक और चीज है, ये जो क्वेश्चंस मैंने आपको अभी छोड़े हैं ये क्वेश्चंस आपके होमवर्क हैं, इसको हम कराएंगे। बाकी ये क्वेश्चंस तो आपके बीच में क्यों आ रहे हैं I don't know, मैंने हटाया नहीं इसको एक्चुअली। <laughs> तो चलिए आइए, तो सीआरओ में ये सभी टॉपिक्स हमने पढ़ लिए हैं, all these topics are covered. आपको पता है हिंदी प्लस इंग्लिश में आपके नोट्स मिल गए हैं आपको, और इसी पे संबंधित आज पूरे क्वेश्चंस होंगे, तो आपको एक एहसास होगा कि हाँ भाई हमने जो पढ़ा हुआ है वो क्वेश्चन आपका। ताहिर साहब बोल रहे हैं अगर 40 इसको माइनस किया वो कहीं से भी कर देंगे। मैंने क्या बोला आपको, देखो आरआरबी जेई का जो था आपका सिलेबस था, एक्चुअली ये डिस्कस करना यहाँ पे सही नहीं है, थोड़ा सा आ जाए चलो तो मैं बता रहा हूँ, बाकी जो ऑफलाइन देखे थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। एक्चुअली उन्होंने पूछा है ताहिर भाई ने, तो मैं बता देता हूँ कि रेगुलर स्टूडेंट्स है। देखिए होता क्या है कि आरआरबी जेई में क्या था कि 10 सब्जेक्ट आपके होते हैं, टेक्निकल ये भी टेक्निकल भी है। अब 10 में से आपके 100 नंबर का आता है। अब हुआ ये कि 10 में से आपका 10 10 में सब आना चाहिए था, भाई 10 सब्जेक्ट हैं, 100 मार्क्स है आपका, 10 आना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या कि भाई 10 मार्क्स जब आपने देखा पेपर तो वहां पे सी लैंग्वेज के आए थे 16 क्वेश्चन। अब वो 4-6 क्वेश्चन तो कहीं से उन्होंने कायम किए होंगे ना, तो ये डिपेंड करता है, ये कंप्यूटर से हम कर देंगे या आपका मैथ्स से हम कर देंगे, क्या पता। तो ये लॉजिक इनका रहता है, और तो वो चीजें हैं, और उन्होंने इसलिए साफ साफ लिखा हुआ है, और ये होता है ऊपर नीचे रहेगा, हाँ, लेकिन सिलेबस पे स्टिक रहते हैं। मैंने देखा भाई साहब, सिलेबस आप डिक्टो एकदम छाप के पढ़िए, सिलेबस से बाहर एक क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। ये मैंने देखा है, पिछली बार भी जो आरआरबी पेपर हुआ था आपका, चाहे एएलपी हो चाहे आपका वो जेई का हो, इस बार भी मैंने देखा है आपका जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं सब एकदम बहुत बेहतरीन सिलेबस मेंटेन कर रखा है, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं, बाकी ये सब होता रहेगा। पहले सिलेबस जो पढ़ाया है वो खत्म करो यार आप लोग, ठीक है। ये सब तो बातें होती रहेंगी, कितने का कितने नहीं आएगा, ठीक है। जितना पढ़ा दिया है प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अपने दिमाग को इतना फोकस कर लीजिए कि जो सर ने पढ़ाया है क्या मुझे हर एक लाइन याद है, अगर याद है तो फिर बहुत अच्छी बात है, तब आप सोचिए चीजें तो मजा आता है, ठीक है। तो इस चीजों से ध्यान रहिए, ठीक है ताहिर भाई, ठीक है। बिल्कुल भी चीजों को मत दिमाग में आने दीजिए।
हाँ बताओ भाई कितने क्वेश्चन हो गए थे, क्वेश्चंस कितने हो गए थे बताओ यार, कोई बता दो यार क्वेश्चन कितने हो गए थे। एक मिनट रुको, 103 हो गए थे क्या ना, आपके 103 क्वेश्चन हो गए थे, आपका ये 104 है ना, 104। क्वेश्चंस तो बहुत होंगे, क्वेश्चन की टेंशन नहीं है। आ जाओ भाई 104 नंबर बताएं भाई जाओ। अभी बस आपका फोकस ये होना चाहिए जो सर ने पढ़ाया है क्या आपको अच्छे से आ रहा है चीजें, अपने माइंड को फोकस रखिए, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। मैं सबकी बात कर रहा हूं, ये लोग की नहीं, मैं सबकी बात कर रहा हूं। बताइए इसका आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया। Which of the meter is suitable for the measurement of 10 millivolt at 50 megahertz? अगर 50 मेगाहर्ट्ज बोला गया है तो बाय डिफॉल्ट आप क्या समझ गए भाई, आपका फ्रीक्वेंसी ऑपरेटेड आपका रहता है ना, तो आपका सीआरओ हो जाएगा, ठीक है। 50 मेगाहर्ट्ज बोला गया है भाई साहब। सो, अगर आप जानते हैं कि जो एसी आपका होता है, एसी में सिंपल सी बात है, जो एसी में आपकी फ्रीक्वेंसी कम ज्यादा भी होती है ना कि नहीं, आपका ये हाई फ्रीक्वेंसी आपका मेजरमेंट है। और आपका ये भी याद रखिएगा कि आपका ये सीआरओ जो होता है ये आपका वोल्ट मीटर है। सीआरओ आपका जो होता है ये आपका एक प्रकार का वोल्ट मीटर है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आपको क्वेश्चन यहाँ मिलेगा भी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपका 105 बताओ भाई क्या होगा। बहुत ध्यान से बहुत आराम से क्वेश्चन पढ़िएगा और जो मैंने पढ़ाया है आपको उससे बाहर नहीं मिलेगा। एक दो क्वेश्चन मिलेंगे तो वो आप कॉमन सेंस से कर सकते हैं। कौन से होंगे मैं आपको दिखाऊंगा। In a CRT based CRO, the electrons are collected by the conductive coating of, बताएं जनाब। तो आपने देखा था ना कि जब आपका सीआरओ, मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई थी, आपको याद होगा, और थ्योरी हमने बहुत शानदार पढ़ी थी, ठीक है। थ्योरी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि जब आपका इलेक्ट्रॉन क्या होगा, जब स्ट्राइक करेगा आपके फास्फर कोटिंग में, जो आपका सीआरटी होता है, तो उसकी एनर्जी इतनी ज्यादा होती है कि जब वो टकराएगा उस फास्फर कोटिंग से तो आपका एक सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाता है। वो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन, ऑब्वियस सी बात है कि भाई ऐसे कोई जा रहा है और सेकेंडरी बाहर निकलेगा तो वो उसके रास्ते में एक रुकावट पैदा करेगा। तो उस इलेक्ट्रॉन को पकड़ने के लिए, उसको कैप्चर करने के लिए, कलेक्ट करने के लिए आप क्या करते हैं, ग्रेफाइट जो आपका होता है एक्वस मीडियम का, जिसको बोल देते हैं एक्वाडेग, उसको आप यूज करते हैं, तो आपका सेकेंडरी एंड आपका ग्रेफाइट हो जाएगा। कोई दिक्कत हो बताओ यहां तक। तो हर एक क्वेश्चन को उस फिगर को जो मैंने आपको दिखाया था, उस फिगर के हिसाब से एकदम पूरा आपका क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
खुशबू जी बी कैसे होगा, आपने लगता क्लास प्रॉपर देखी नहीं, ठीक है, तो इसलिए प्लीज ये इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन क्या है भाई, आपका ग्रेफाइट था। आ जाओ भाई 106 पे आ जाइए, क्या बोल रहे हैं आपसे ये, Identify the, identify the option that arrange in the given different part of cathode ray tube in the correct sequence from the beginning to end। यानी कि ये बोल रहे हैं आपसे कि जो सीआरटी आपका होता है उस सीआरटी के अंदर जो आपका होता है, आपको याद हो ना, ग्रिड होता है, फिर आपका प्री एसेलरेटिंग एनोड होता है, फिर आपका फोकस होता है, फिर आपका पोस्ट एसेलरेटिंग एनोड होता है, फिर आपका वर्टिकल, फिर हॉरिजॉन्टल, फिर आपका स्क्रीन होता है। एकदम पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, एकदम मजेदार तरह से। बताओ भाई क्या होगा। चलिए भाई, तो यहाँ पे आपका जो स्टार्ट होगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा, आपका एसेलरेटिंग एनोड और आपका फोकसिंग एनोड। तो इसमें बताइए क्या होगा आपका, आपका पहले आएगा फोर्थ आएगा, बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना आप लोग, ठीक है, कि सर आपने बताया था कि पहले प्री एसेलरेटिंग एनोड होता है, फिर फोकस होता है, फिर पोस्ट एसेलरेटिंग एनोड होता है। अब यहाँ प्री एंड पोस्ट नाम लिया नहीं इन्होंने, यहाँ पर प्री एंड पोस्ट इन्होंने नाम नहीं लिया, पहले और बाद में। यहाँ पे सिर्फ बोला इन्होंने एसेलरेटिंग एनोड। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो बाय डिफॉल्ट पहले आपका फोकसिंग एनोड होता है, देन आपका प्री एसेलरेटिंग एनोड होगा। तो इसको मान लो आपका भाई ये आपका फर्स्ट हो गया, फिर आपका ये सेकंड हो गया, तो आप देखो ऑप्शन में क्या है, तो फोर्थ बस इसी में है, बाकी सब में आपका इसमें और इसमें है, फर्स्ट भी इसमें है। फिर क्या देखा आपने, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। अच्छा लास्ट में फिफ्थ तो आपका सब में दिया, देखो सब में दिया हुआ है, कितने चालाक हैं भाई साहब, ये सब में दिया हुआ है। तो अब बताओ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इनमें से आगे पीछे कौन होता है, बताओ भाई। वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में आपका पहले वर्टिकल आता है, फिर आपका हॉरिजॉन्टल आता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन मिलते हैं आपको शानदार तरीके से, फिगर याद रहेगा तो आप ऐसे ही फटाफट कर लेंगे। So answer will be B. याद है ना भाई, देखो मैंने क्या बोला, प्री और पोस्ट एसेलरेटिंग नाम से कुछ नहीं आया आपका, सिर्फ और सिर्फ एसेलरेटिंग एनोड आया। तो आपको करना है पहले फोकसिंग, फिर आपका एसेलरेटिंग एनोड, फिर आपका वर्टिकल, फिर आपका हॉरिजॉन्टल, फिर आपका लास्ट में स्क्रीन होता है फास्फर आपका। आ जाओ भाई 107 पे आ जाइए। The time based signal in CRO, आपका जो टाइम बेस्ड सिग्नल होता है वो क्या होता है बताओ भाई। अभी आपका लिसाजूस जो आपका पैटर्न है वो अभी मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, तो उसके क्वेश्चंस कल होंगे, तो इसलिए कुछ क्वेश्चंस आपको और मिलेंगे नए, डोंट वरी। तो कोई भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं, टेंशन मत लो आप। आपका जो टाइम बेस्ड आपका जनरेटर होता है आपका सीआरओ में, बताओ भाई क्या होगा, यूज टू बिल्कुल सही कहा आपने, एकदम सही कहा आपने, साटूथ आपका सिग्नल आपका, साटूथ आपको पता था ना, साटूथ क्या होता है आपका कंटिन्यूअस रैंप सिग्नल होता है। और किस लिए आपने लिया था, थ्योरी मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था ना कि भाई आपका वो वन होता है स्लोप उसका, तो इसलिए आप अगर किसी से भी उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका सेम इनपुट मिल जाता है जो आप चाहते हैं देखना, इसलिए आप ऐसा करते हैं। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर, 108 पे आते हैं दोस्त। In a CRT which is used to produce bright spots when the high velocity electron beam hits, बताओ भाई, आपसे बोल रहा है कि आपका सीआरटी है उसमें आपका जो प्रोड्यूस ब्राइट स्पॉट होता है वो कहाँ किसमें स्ट्राइक करता है आपका, तो बहुत ही आसान, फास्फर कोटेड स्क्रीन में आपका करता है, ठीक है। आ जाओ भाई 109 पे आ जाइए। Time based generator used in CRO produce waveform, आपका जो टाइम बेस्ड जनरेटर होता है आपका वो आप किस लिए यूज करते हैं। यहां मैंने आपको ये क्वेश्चन क्यों दिया हुआ है, उसका एक रीजन है। यहां आप ढूंढेंगे क्या, आप ढूंढेंगे कि आपका यहाँ पे साटूथ दिख नहीं रहा, तो स्क्वायर पल्स साइन और स्वीप आपका, तो आपको याद हो तो मैंने आपसे कहा था ना स्वीप झाड़ू मारना टाइप का था ना, कि आपका कोई सिग्नल ऐसे जाता है तो वापस स्वीप होके बहुत फास्ट आता है, फिर जाता है फास्ट आता है। तो जो आपका साटूथ है उसका यही रीजन था कि पहले वो फॉरवर्ड में आराम से जाएगा, फिर जैसे उसको रिवर्स होना होगा फट से स्पीड में आएगा ऐसे आपका, ताकि आपको दिखे ही ना। तो आपको क्या लगेगा कि हमेशा आगे ही चल रहा है, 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 ऐसा लॉजिक समझ में आया। तो यहाँ पे अब वो आप वर्ड ढूंढ रहे हैं, शॉर्ट टूथ है ही नहीं, अगर शॉर्ट टूथ होता तो आंसर वही होता, लेकिन यहाँ पे स्वीप आपको दिया गया है तो इसको बहुत ध्यान सुनना है, ठीक है। तो थ्योरी में रिलेट कर पा रहे हैं ना आप लोग, स्वीप की वजह से आपका ऐसा, ठीक है। चलिए भाई बहुत बढ़िया, आ जाओ भाई 110 पे आ जाइए। ऑसिलोस्कोप वर्क सिमिलर टू, आपका जो ऑसिलोस्कोप होता है वो कैसे बिहेव करता है आपका, अभी मैंने आपको जस्ट बताया था थोड़ी देर पहले, बताएं आप लोग आंसर कर दीजिए तभी मैं आंसर दूंगा, नहीं तो आप कहेंगे सर कि आप फटाफट स्पीड में चक्कर में आंसर खुद ही कर देते हैं आप, तो इसलिए आराम से आप करिए, कोई जल्दबाजी कोई हड़बड़ी नहीं है, ठीक है। आज और कल दो दिन आपका सीआरओ पे काम चलेगा, बढ़िया क्वेश्चंस करेंगे हम लोग, फिर उसके बाद आपका कंटिन्यू करेंगे आपका ट्रांसड्यूसर आपका, ठीक है। बहुत शानदार आपका क्या हो जाएगा, आपका वोल्ट मीटर हो जाएगा, बिल्कुल सही कहा आपने, क्या हो जाएगा अ वोल्ट मीटर। आपका जो ऑसिलोस्कोप होता है वो वोल्ट मीटर की भांति व्यवहार करता है, इसको आप लिख भी लेना अपने नोट्स में ध्यान से, ठीक है, अगर नहीं लिखा है तो आपने। आ जाओ भाई ट्रिपल वन पे आ जाओ।
क्या बोल रहे हैं आपसे ये, in a CRO which of the following is not a part of electron gun, इनमें से कौन सा इलेक्ट्रॉन गन का पार्ट नहीं है। तो मैंने आपसे कहा था ना कि सीआरटी में आपके बहुत सारे पार्ट होते हैं और कभी-कभी वो सीआरटी के अंदर भी पूछ लेते हैं आपसे इलेक्ट्रॉन गन के बारे में कि इलेक्ट्रॉन गन के अंदर क्या होता है। तो कैथोड होता है, ग्रिड होता है, एसेलरेटिंग एनोड होता है, आपका एक्स वाई प्लेट नहीं होता है। ये जो आपका एक्स वाई प्लेट होता है या एक्स वाई प्लॉटर बोल देते हैं आप, ये एक्चुअली आपका डिफ्लेक्शन जो प्लेट आपकी होती है वही होती है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। तो मैंने आपको बताया था कि भाई दो मोड होते हैं, वाईटी मोड होता है, वाईटी मतलब यूट्यूब नहीं, ठीक है, वाईटी मतलब क्या होता है आपका, वहां पे आप टेस्ट सिग्नल आप कौन सा दे रहे हैं उसको पाने के लिए, और आपका एक होता है एक्स वाई मोड या वाई एक्स मोड बोल दीजिए, एक्स वाई मोड बोल दीजिए, ज्यादा बेटर रहेगा। तो वहां पे आपका बनता है लिसाजूस फिगर, ठीक है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे अभी। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, this one. इसको आप सही टिक कर दो यार, ऐसा मत करो, कौन सा नहीं है। और नॉट वाले क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से करना है आपको, ठीक है। और आरआरबी जेई 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी याद रखिएगा। आ जाओ भाई 112 पे आ जाइए। अरे वाह घोष बाबू, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। In a CRO trigger pulse are used, आपका जो सीआरओ होता है उसमें जो आप ट्रिगर पल्स यूज करते हैं वो किस लिए करते हैं, आपसे ये पूछा जा रहा है, बताएं जनाब। सो बोल रहे हैं आपसे क्या, to synchronize the input signal with time based generator आपका, to synchronize input signal to vertical amplifier, कुछ भी इनपुट आपका वर्टिकल में ही देते हैं आप, <laughs> इनपुट सिग्नल जो आपने दिया है वो वर्टिकल में ही देते हैं आप, और आप उसी को सिंक्रोनाइज कर रहे हैं, वहां पे लगता है डिले लाइन, ठीक है। To generate low voltage required to CRO, ना ना, आपका आंसर क्या रहेगा, आपका आंसर रहेगा A, to synchronize input signal and with time based generator आपका। गॉट it, बहुत बढ़िया। आ जाओ भाई 113 पे आ जाइए। और सभी ये प्रीवियस ईयर हैं, ऐसा नहीं कि मैंने खुद से बनाया है क्वेश्चन। बताएं मैं क्या हूं। Aqueous solution of graphite called Aquadag is used in CRO to collect the secondary emission of electrons ना, बिल्कुल सही कहा आपने, बहुत शानदार। तो collect secondary emission of electrons, 54 second में आपको आंसर करना है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे वो 90 मिनट में 100 क्वेश्चंस, तो आपको 50 सेकंड का टारगेट लेके चलना है, 50 सेकंड्स का ओनली। चलिए भाई आ जाओ भाई 114 पे आ जाइए। The input impedance of CRO is nearly, भाई आपका ये वोल्टेज एम्पलीफायर है, वोल्टेज एम्पलीफायर का जो इनपुट इंपेडेंस होता है बहुत हाई होता है। ये कैसे होता है, क्यों होता है, ये आपको बताया जाएगा basic electronics and electronic device में। बाकी जिन्होंने जेई का प्लान ले रखा है, जो जेई की तैयारी कर रहे हैं साथ में, तो उनको जल्द ही मिलने वाला है पता, क्योंकि उनमें एफईटी चल रहा है, मॉस्फेट चल रहा है, तो वहां पे आपका एम्पलीफायर आने वाला है। तो वोल्टेज एम्पलीफायर में जितना हाई इनपुट इंपेडेंस रहेगा आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा। तो आपका आंसर क्या आएगा, 1 मेगा ओम।
तो वन मेगा ओम अप्रोक्सीमेटली क्या होता है आपका हाई इनपुट इंपिडेंस आपका हो जाएगा यहां पर इसका आंसर, ठीक है। चलिए भाई आगे बात करते हैं नेक्स्ट आपका one one five, the purpose of oscilloscope is to provide the user with graphical representation of. बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो आइए देखते हैं, जो आपका सीआरओ होता है उसमें वोल्टेज का डिवीजन होता है। आप जब क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन मैं आपको न्यूमेरिकल भी कराऊंगा, लेकिन न्यूमेरिकल आपसे जहां तक है नहीं पूछे जाएंगे, don't worry about that, क्योंकि पेपर ही आपका ऐसा है कि जिसमें आपका थ्योरी पार्ट में ही पूछा जाएगा। बाकी एक दो करा दूंगा फॉर सेफ्टी के लिए, अभी मिलेगा आपको। तो क्या देखा आपने कि जो आपका वहां पे क्या होता है कि जैसे आपकी स्क्रीन होती है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है स्क्रीन में कुछ ऐसा आपका ऐसे आपके डिविजन्स होते हैं, ठीक है, ये आपके डिविजन्स होते हैं और यहाँ पे एक सेंटर में आपका एक्स और वाई होता है। तो इन डिविजन्स को आप क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं पर आपका वोल्ट या जो भी बोल सकते हैं आप टाइम में आपका वो। तो एकदम सही कहा आपने, वोल्टेज वर्सेस आपका टाइम हो जाएगा, क्योंकि आपका ये वोल्ट मीटर है पहली बात तो। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये वोल्टेज ही मेजर करता है, ये फ्रीक्वेंसी फेज भी मेजर करता है। और आपका मैंने लिखा भी था, फ्रीक्वेंसी हो गया, फेज हो गया, करंट हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, सभी मेजर करता है ये। अगर आप देखो ध्यान से तो यहाँ फेज शिफ्ट वर्सेस कैपेसिटेंस का कोई सेंस बनेगा? कोई सेंस नहीं बनेगा। रेजिस्टेंस वर्सेस वोल्टेज कोई सेंस बनेगा? नहीं बनेगा। करंट वर्सेस क्यों क्यों नहीं बनेगा, उसका भी रीजन है। इसलिए नहीं बनेगा कि आपने क्या बोला कि सीआरओ आपका बेसिकली दो मोड पे काम करता है। एक होता है आपका वाईटी मोड, जिसमें आपका वाई जो होता है उसमें आप देते हैं टेस्ट सिग्नल, और आपका एक हो जाता है टाइम एक्सिस, ठीक है। आपने टेस्ट सिग्नल यानी कि जो आपने सिग्नल दिया है जो कि आपके लिए अननोन है कि पता नहीं कौन सा सिग्नल है, आपके सीआरओ में सामने आ जाएगा, तो उसको आप देख पाएंगे कि भैया स्क्वायर है कि रेक्टेंगल है कि ट्रायंगल है, व्हाटएवर जो भी है, उसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, ये सब आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। एक तो हो जाएगा वाईटी मोड, एक हो जाएगा आपका एक्स वाई मोड। इसमें क्या होता है, वर्टिकल प्लेट में हॉरिजॉन्टल प्लेट पे दोनों पे आप क्या देते हैं, साइन सिग्नल प्रोवाइड कर देते हैं। तो उससे आपको क्या मिलता है, फ्रीक्वेंसी और फेज मिलता है, जो कि आपका लिसाजूस पैटर्न है, जो कि आज आप देखेंगे लास्ट में, ठीक है, मैं आपको पढ़ाऊंगा उसको। तो ये पूरी कहानी है। अब आप खुद सोचो कि यहां पर ऐसा कोई सीन दिखा आपको, चलो मान लो वोल्टेज टाइम था, क्या कोई ऐसा दिखा साइन वर्सेस साइन या कॉस वर्सेस कॉस? नहीं। तो आपका आंसर क्या जाएगा, वोल्टेज टाइम आपका हो जाएगा आंसर। आ जाओ भाई वन वन सिक्स पे आ जाइए। अब ये क्वेश्चन क्या है आपके, ये क्वेश्चंस वो हैं जो कॉमन सेंस से आप लगाओगे, तो ट्राई करिए, मैं आपको टाइम देता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप कॉमन सेंस से इसका आंसर एकदम सही देंगे, क्योंकि ऐसे तो कई क्वेश्चन आपको मिलेंगे जहां पे आपको कॉमन सेंस का उपयोग करना पड़ेगा। और वो कॉमन सेंस कैसे आएगा, जब आप जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस और नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट सीख लेंगे ना, तो वो ऑटोमेटिक आपको आ जाएगा। कभी कभी होता है ना कि आंसर आ जाता है लेकिन कैसे आया वो आप कभी भी भूल जाते हैं, लेकिन आंसर सही आता है, तो वही है। चलिए बताइए क्या होगा।
चलिए कर लिया आप लोगों ने, तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे, क्वेश्चन ध्यान सुनिएगा आप लोग, ठीक है। इन्होंने बोला है कि CRO has a 40 small division on Y axis. आपका जो वाई एक्सिस है उसमें 40 स्मॉल डिवीजन है, जो कि अभी मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। तो कैसी है वो 40 है वर्टिकली आपका, ठीक है। If voltage is measured using 100 milli volt per small division range, यानी कि आपने क्या बोला कि जो स्मॉल डिवीजन आपका होगा उसमें आपका वो 100 मिली वोल्ट है पर स्मॉल डिवीजन, यानी कि एक स्मॉल डिवीजन में कितने होंगे, 100 मिली वोल्ट। अगर आपका सॉल्यूशन है, बहुत ध्यान सुनिएगा, अगर आपका एक स्मॉल डिवीजन है, ठीक है, और आपने बोला क्या कि भैया आपका 100 मिली वोल्ट है, तो आप बताओ 40 में कितना होगा, बताओ भाई। 40 में आपका हो जाएगा 100 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री इंटू फोर्टी, तो यहां से कितना आएगा आपका, ये हो जाएगा 4000 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, यहां से आपका आएगा 4 वोल्ट, यानी कि वो 4 वोल्ट मेजर करने वाला है, ये आपने समझा, बहुत बढ़िया। अब ये 4 वोल्ट जब मेजर कर रहा है तो आपसे ये बोल रहे हैं भाई साहब कि the error in measurement is up to, यानी कि आपका जो एरर हो सकता है वो कितना हो सकता है। मैं ये मानता हूं कि भाई चलो एक में आपका एक ही होगा, ऐसे 40 तो कितने होंगे, 40 आपके हो जाएंगे। तो 40 जब आपके हो जाएंगे तो अगर मैं एरर की बात कर दूं यहां पे जनाब, तो क्या बोलोगे आप कि 4 अपॉन में 40, यानी कितना रहेगा, 0.54 वोल्ट आपका आ जाएगा। सॉरी not 0.4, आपका 0.1 है, ठीक है। तो ये भी गलतियां हो जाती हैं। तो 0.1 वोल्ट यानी कि मैक्सिमम जो आपको एरर मिलेगा वो कितना मिलेगा, 0.1 वोल्ट का। बी या डी साइड, बी और डी में कैसे भाई इतना ज्यादा एरर देंगे आप तो कैसे काम चलेगा। 4 वोल्ट मेजर करने वाला है और गलती से अगर आपने इतना दे दिया तो फिर तो हो गया 4000 वोल्ट और 100 वोल्ट, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपसे कहा कि थोड़ा सा कॉमन सेंस से करेंगे तो आपका आंसर बन जाएगा। और ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि मे भी आ जाएं, बाकी ये तो आने ही आने, ये तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। आ जाओ भाई, 116 हो गया, 117 ये भी आपका कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसको हम लोग भी करेंगे बाद में, ठीक है, ताकि आराम समझेंगे कैसे ये क्वेश्चन होने वाला है। Don't worry about that. ये वो क्वेश्चंस हैं जो शायद आपको एग्जाम मिल जाएंगे, ताकि हम हर तरीके से तैयार रहें, ठीक है। और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, अगर होता तो मैं आपको ये कराता ही नहीं, बहुत बेसिक कंसेप्ट पे क्वेश्चन आपके हैं ये, ठीक है। 117 हो गया, आ जाओ भाई 118 पे आ जाओ।
इसको भी क्या करेंगे अपन, अभी कर लें, चलो चलो कर लेते हैं भाई इसको, इसको तो कर ही लेते हैं, इसको भी लास्ट में करें, चलो लास्ट में करते हैं इसको, ठीक है। मुझे याद दिला देना दोस्त, 117 118, नहीं मतलब मैं भूल गया लास्ट में तो वो तो चलो कल भी हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत थोड़ी है। आ जाओ भाई 119 आ जाओ। टेन मेगाहर्ट्ज सीआरओ हैज, आपका जो टेन मेगाहर्ट्ज सीआरओ होता है उसका मतलब क्या होता है? आपका जो टेन मेगाहर्ट्ज सीआरओ होता है बेसिकली उसका मतलब क्या होता है, तो आप बोल देते हैं टेन मेगाहर्ट्ज हॉरिजॉन्टल ऑसिलेटर आपका। ये क्यों बोला आपने, देखो फाइव मेगाहर्ट्ज से मतलब नहीं है, वर्टिकल से मतलब नहीं है, हॉरिजॉन्टल से मतलब क्यों है, आप समझो ध्यान से इसको। क्यों? क्योंकि देखो ये जो वर्टिकल आपका ऑसिलेटर आपका है, वर्टिकल पहली बात तो ऑसिलेटर आपका होता ही नहीं है। पहले आप क्या करते हैं, वर्टिकल एम्पलीफायर होता है, फिर आपका डिले लाइन होता है, फिर आपका डिफ्लेक्शन प्लेट में वो जाता है। तो ये जो आपका वर्टिकल एम्पलीफायर है वहां पे आप टेस्ट सिग्नल देते हैं, यानी कि आप उसका मेजर करने वाले हैं फ्रीक्वेंसी। तो जाहिर सी बात है वहां से बात खत्म हो गई। फिर उसके बाद क्या आया आपका, यहाँ पे आपका आया ऑसिलेटर। ये जो ऑसिलेटर वर्ड है इसने ही खारिज कर दिया इसको। हॉरिजॉन्टल में आपका ऑसिलेटर होता नहीं है, आपने भी बोला साटू जनरेटर आपका जनरेट कैसे करोगे आप, जनरेट आप करोगे ऑसिलेटर से। और ऑसिलेटर कहां पढ़ते हैं आप लोग, आप पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट में आपका, ठीक है भाई। आ जाओ भाई 120 पे आ जाओ। क्या बोल रहे हैं आपसे भाई, the time based generator in CRO gives an output which is, आपका टाइम बेस्ड जनरेटर आपका होता है साटू देता है, तो ये तो पहले ही गया, ये भी गया, ये भी गया, बचा यही आपका आंसर हो गया, बात ही खत्म, आपको कुछ सोचना नहीं था। आ जाओ भाई 121 पे आ जाइए। An oscilloscope is basically design to convert, आपका जो ऑसिलोस्कोप होता है बेसिकली आपने उसको डिजाइन किस सेंस में किया हुआ है, आपका मेन मोटो क्या था? बिल्कुल सही कहा आपने, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को विजुअल सिग्नल में, क्योंकि आपको उसको देखना है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल को क्या किया आपने विजुअल सिग्नल में, ताकि आप उसको आप देख पाए। बोलो भाई हाँ है ना। चलो भाई 122 पे आ जाइए।
A CRO can not be used for direct measurement. आपका वोल्टेज करंट फ्रीक्वेंसी कर सकता है लेकिन पावर नहीं कर सकता है आपका, ठीक है। KVS, TGT, WE, work experience आपका जो वैकेंसी आती है उसमें आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था, अभी हाल ही में हुआ था, जिसमें कई सारे स्टूडेंट्स का सिलेक्शन बहुत शानदार तरीके से हुआ था और बड़ी प्यारी वैकेंसी है ये। चलिए भाई आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। 123 पे आते हैं दोस्त। क्या बोल रहे हैं आपसे ये, horizontal deflection plate of CRO are placed generally. बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। हॉरिजॉन्टल जो आपका होगा, याद रखिएगा, गलती से भी गलती मत करिएगा, जो आपका हॉरिजॉन्टल होता है वो वर्टिकली प्लेस होता है। ऐसे आप करते हो ना तो आप खुद सोचो, आप अगर मैंने प्लेट को ऐसे रख दिया हॉरिजॉन्टल तो ये तो वर्टिकली मूव करेगा, बोलो भी है ना। अगर ऐसे करूँगा तो ये ऐसे मूव करेगा ना। हॉरिजॉन्टली मूव कैसे करेगा? कोई भी चीज आपकी क्षैतिज कैसे मूव करेगी? ऐसे करेगी ना। तो नाम इसका जो है याद रखिएगा, देखिए क्वेश्चन कितना शानदार पूछा गया है आपका, क्या हो जाएगा, वर्टिकल रखते हैं आप इसको। अब इसका नाम हॉरिजॉन्टल क्यों पड़ा? क्योंकि आपका जो ब्राइटनेस है, जो आपका पॉइंट है वो हॉरिजॉन्टली मूव करता है, that's why it is called horizontal, ठीक है, डिफ्लेक्शन आपका, गॉट it. तो क्या बोलेंगे आप इसको, आप वर्टिकली रखते हैं। अच्छा सीआरओ अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या एसी और डीसी इसमें से कौन सा वो आपको, अ, डिस्प्ले कर सकता है, अगर कोई आपसे पूछे कि एसी और डीसी या सिर्फ एसी या सिर्फ डीसी या नन, तो आपका एसी और डीसी दोनों ये डिस्प्ले कर सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपको एड ऑन कर दूँगा इस पीडीएफ में ताकि आपको पता रहे, ठीक है। आ जाओ भाई 124 पे आ जाइए। Which type of following wave is supplied to horizontal plate of CRO? बहुत ही सिंपल, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बताएँ क्या। बिल्कुल सही कहा आपने, क्या होगा आपका शॉर्ट टूथ आपका वेव होगा जो कि आपका हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड होगा, आपके उसमें अप्लाई होगा और आपका वर्टिकली में टेस्ट सिग्नल आपका अप्लाई होता है। आ जाओ भाई 125 पे आ जाइए। Which of the following instruments present signal waveform visually? इनमें से कौन सा है जो आपका सिग्नल है वो विजुअली दिखाएगा? थर्मोकपल, एलवीडीटी, ये सब क्या होते हैं? ट्रांसड्यूसर होते हैं, जो कि आपका नेक्स्ट जो अभी टॉपिक चलने वाला है ट्रांसड्यूसर आपका, उसमें आपको ये पढ़ाया जाएगा और उसमें क्वेश्चन बनते हैं आपके कि भाई एक्टिव कौन सा होता है, पैसिव कौन सा होता है, बेसिक लेवल पे पूछे जाएँगे क्वेश्चन आपके, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? सी आर ओ हो जाएगा, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। आ जाओ भाई 126 पे आ जाइए।
When are post accelerated acceleration is used in CRO, जैसा मैंने आपसे कहा था ना कि भाई आपका इलेक्ट्रॉन गन में आपका प्री होता है, फिर फोकस होता है, फिर पोस्ट होता है। नॉर्मली आपका एसेलरेशन होता है, लेकिन कभी कभी प्री और पोस्ट करते हैं तो इट डिपेंड्स ऑन कंडीशन, जब भी आपकी रिक्वायरमेंट होती है। तो वही आपसे पूछा जा रहा है कि when measurement are to be made above frequency of 10 megahertz, when measurement आपका बिलो है दिस दिस, तो अगेन आपका आंसर क्या रहेगा, ए हो जाएगा। भाई आपका पोस्ट एसेलरेशन आप यूज कर रहे हैं, जब पोस्ट एसेलरेशन आप यूज कर रहे हैं तो आपको फास्ट चाहिए चीजें। एसेलरेशन क्या होता है, फास्ट होना, और जब फास्ट होना मतलब क्या होता है आपका, अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी तो आपका फास्टर है ना, ये फ्रीक्वेंसी ज्यादा मतलब क्या, टाइम कम, और टाइम कम जब होता है वो फास्टर होता है, ठीक है। दैट्स वाई क्या होगा आपका, जब अबव आपका 10 मेगाहर्ट्ज होगा तो आप पोस्ट एसेलरेशन यूज करते हैं स्पेशली, ताकि आपका बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। आ जाइए भाई नेक्स्ट आ जाइए 127 पे। क्वेश्चन यहां से भी फ्रेम किया गया है कि जो आपका फास्फर कोटिंग होता है उसका नंबर क्या होता है। आपको नोट्स मैंने दिया भी था, आपने देखा भी होगा, बहुत लोगों ने मिस भी किया होगा, तो इसलिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है। The phosphor number of monochrome and colour picture tube are respectively. तो मोनोक्रोम और कलर पिक्चर का जो होता है क्या होता है आपका पी फोर होता है, आपका क्या होता है पी ट्वेंटी टू आपका हो जाता है, ठीक है। आंसर बी डी। आ जाओ भाई 128, ये तो बाय हार्ट करने वाला है, इसको याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं गलती से भी, ठीक है। In this, uh, sorry, in time based generator the sawtooth voltage has, हो जाएगा लीनियर, कैसा हो जाएगा आपका, हो जाएगा लीनियर आपका, ठीक है। चलिए तो 128 तक कर लिया है। देखिए अब आपका आएगा next measurement of phase and frequency, voltage और करंट आपका, ठीक है। Phase and frequency, voltage and current आपका। इसमें आप पढ़ते हैं फिर लिसाजूस पैटर्न आपका। लिसाजू पैटर्न क्या होता है, कैसे हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं, तो क्वेश्चन सभी आपके और भी सीआरओ में होंगे, लेकिन पहले जो क्वेश्चन मैंने छोड़े थे वो कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका ये 128 हुआ है ना, कल आपका मान लो 160, 170, यानी कि इसमें भी हम 25, 30, 50 क्वेश्चन और भी करेंगे, उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे ट्रांसड्यूसर में। और ये जो आपका टॉपिक है इसके में आपका हिंदी इंग्लिश अभी हम मेंशन कर देंगे इसको, डोंट वरी अबाउट दैट. लेकिन उससे पहले हम जाएंगे क्या, जो क्वेश्चन मैंने छोड़ा हुआ था आपका, नहीं तो मतलब भूल गए तो हो गया। आ, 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 ये रहा 117। चलिए करिए भाई इसको ट्राई करिए, ट्राई करें आप, जो भी आपके पास थोड़ी बहुत जानकारी हुई है मेरे पढ़ाने से, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसका आंसर सही देंगे।
क्या बोला उन्होंने भाई? A sine waveform, a sine waveform seen on a scope has a peak amplitude of 6 centimeter. If the vertical sensitivity setting is 5 volt per centimeter, the peak and RMS value will be. तो बहुत ध्यान से, बहुत आराम से कीजिएगा, कई लोग यहाँ जल्दबाजी में गड़बड़ करेंगे, तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है इसलिए, ठीक है, बहुत ध्यान सुनिएगा। चलिए देते हैं आपको। जानते गलती क्या होगी यहाँ पे? गलती यहाँ पे ये हो जाएगी बहुत लोगों से, क्या करेंगे वो, वो ध्यान नहीं देंगे, पीक टू पीक बोला गया है, वो पीक टू पीक को ध्यान नहीं देंगे, वो क्या सोचेंगे कि भाई 6 सेंटीमीटर आपका दिया हुआ है जो आपका जो साइज था आपका, ठीक है, और वो बोल रहे हैं कि 5 वोल्ट पर सेंटीमीटर है, तो 5 छक्के 30, 30 वोल्ट सीधे आ जाएगा आपका। भाई देखो आप सोचो खुद, मैंने आपसे क्या बोला कि मान लो जैसे जस्ट वेट फॉर सेकेंड, जो आपका यहाँ पर वेवफॉर्म बनेगा, मान लो मैंने ऐसे बनाया आपका, मान लो मैंने ऐसे दिखा दिया आपको, ये ऐसे है, तो यहाँ पे ऐसे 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 ऐसे, फिर ये ऐसे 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 रहेगा। मैं जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं आपको। तो ये आपके बन गए ना बॉक्सेस, देखो ये बन गए आपके, ये सब देखो बन गए ना आपके। तो यहाँ पे इसने बोला है पीक टू पीक। अब पीक टू पीक में क्या होता है दोस्त आपका, ये पूरा आएगा, यानी कि ये आपका पूरा से पूरा, यानी यहां से यहां तक 6 दिया हुआ है। तो क्या होगा, लोग जल्दबाजी क्या करेंगे, इसको 6 मान लेंगे कि भैया ये 6 है आपका, ये होता है मैक्सिमम का एम्पलीट्यूड। तो 6 इंटू फाइव करके 30 आ जाएगा, टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास टाइम कम है, और यही गलती होती है एग्जाम में जो आपको नहीं करनी है। बहुत ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है, पीक टू पीक। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो वैल्यू दी हुई है ये आपकी 3 वोल्ट है, ना कि 6 वोल्ट है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, सीधे सीधे क्या आ जाएगा, 3 इंटू फाइव वोल्ट पर सेंटीमीटर है, और आपका यहाँ पे 3 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर कैंसिल होगा, क्या आएगा यहाँ से आपका, आपका आ जाएगा 15 वोल्ट, और जो कि आपका आंसर हो गया, आपका आंसर आ जाएगा डी। अरे वाह क्या बात है, अरे वाह यार बहुत बढ़िया, वेरी गुड ताहिर साहब, घोष बाबू एंड खुशबू जी, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। तो ये समझ में आया लगा आपको। अब आगे बढ़ते हैं, आपको करना है कंप्लीट क्वेश्चन को। बताओ भाई है ना, क्वेश्चन कंप्लीट तो करना है कि नहीं, कि नहीं करना है आपको? हाँ भाई क्वेश्चन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई आगे क्या होने वाला है, आरएमएस क्या होता है, वो क्या होता है, तो अपने देखना है। तो जस्ट वेट फॉर सेकेंड, मैं थोड़ा इसको हल्का सा वो कर दूं।
अब इन्होंने क्या बोला है यहाँ पर, इन्होंने ये बोल दिया, चलो मैं पहले पीक टू पीक को यहाँ पे मार्क कर दूं और आपका आंसर भी मार्क कर दूं। तो इन्होंने बोला कि अब आपसे नेक्स्ट है पीक और आरएमएस वैल्यू। भाई देखो वी आरएमएस आपका जो होता है वो होता है आपका वी एम अपॉन में रूट टू होता है। बोलो भाई हाँ है ना। जो V M by root two होता है तो क्या होता है कि अगर मैं इसको रूट टू से करूंगा तो बड़ा टाइम लगेगा। आप इसको ये भी लिखते हैं वी आर एम एस आपका जो होता है ये होता है 70.7% ऑफ हो जाएगा आपका क्या, वी एम हो जाएगा। 70% ले लो आप, अप्रोक्सीमेटली ले लो आप, 0.707 होता है आपका, ठीक है। वीएम कितना दिया है आपको भाई, 15 दिया हुआ है, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच आपके, यानी कि ऑलमोस्ट 10 के अराउंड आपका आएगा, 10.5 के अराउंड आपका आंसर क्या आएगा, डी आ जाएगा। तो ये कहानी आपकी होती है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आ जाओ भाई 118 पे आ जाइए, ये भी कर लेते हैं लगे हाथ, ताकि हमारा जो मेन क्वेश्चंस थे वो कवर हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम लोग आगे नेक्स्ट जो टॉपिक है वो कवर करेंगे। हाँ, the time base of a high frequency CRO whose screen diameter is 10 centimeter, अच्छा स्क्रीन डायमीटर आपको 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, is set to at 10 microsecond per centimeter. The lowest frequency which can be fully display on the screen, यानी कि आपका जो लोवेस्ट फ्रीक्वेंसी होगा फुल्ली वो कौन सा आप डिस्प्ले कर सकते हैं। इन्होंने क्या बोला हुआ है, आपका जो डायमीटर दिया हुआ है वो दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, और आपका जो स्क्रीन, आपका जो टाइम बेस आपका दिया है वो टाइम 10 माइक्रो सेकेंड पर सेंटीमीटर। तो अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो फ्रीक्वेंसी के लिए बताओ क्या चाहिए होता है। अगर आपने बहुत बेसिक लेवल पे पढ़ा होगा क्लासेस में तो आपको पता होगा बहुत अच्छे से कि जो फ्रीक्वेंसी होता है वो होता है वन अपॉन में टी। बोलो भाई हाँ है ना, क्या ये तो पता ही होगा ना आपको भाई। तो ये आपका है, मुझे अगर टाइम मिल जाए तो मेरा काम हो जाए, और टाइम के लिए यहाँ पे मुझे हिंट दिया हुआ है, टाइम के लिए मुझे यहाँ पे हिंट गिवन है। क्या गिवन है आपका टाइम जो है वो क्या हो जाएगा आपका 10 माइक्रो सेकेंड आपको पर सेंटीमीटर दिया हुआ है। अब मुझे फॉर्मूला नहीं पता है, फॉर्मूला क्या है मुझे कुछ नहीं पता। अब ये थोड़ी क्वेश्चन छोड़ के आप आओगे। क्या देखा आपने, 10 माइक्रो सेकेंड पर सेंटीमीटर देखा आपने, और ये सेंटीमीटर देखा आपने। अब मुझे फॉर्मूला नहीं याद है, अगर मैं इसको इसको मल्टीप्लाई कर दूं, और देखो मल्टीप्लाई करते हैं, क्यों मैंने सोचा, क्योंकि सेंटीमीटर से सेंटीमीटर जाएगा कट, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर जाएगा कट, तो ये कट गया यहां से। तो यहां से आपको टी कितना मिल गया, 10 माइक्रो सेकेंड। बोलो भाई हाँ है ना, बताओ भाई मिला कि नहीं मिला आपको? देखो तो फिर यहां से जब आपको टाइम मिल चुका है तो आपको यही तो चाहिए था मेरे दोस्त। तो यहां से आपको क्या एफ क्या मिलेगा, आपको मिल जाएगा वन अपॉन में टी, और ये 10 आपका हो जाएगा, माइक्रो कितना होता है, 10 की पावर माइनस सिक्स होता है, तो क्या आएगा 10 की पावर सिक्स हो जाएगा, अपॉन में 10 आ जाएगा, कितना रहेगा 10 की पावर 5, और ये सभी दिए हुए हैं आपको किलो हर्ट्ज में।
अरे सॉरी माय मिस्टेक, एक्चुअल में हाँ सही कहा आपने, थैंक यू सो मच। यहाँ पे ये हंड्रेड जाएगा ना यार, मैं भी हंड्रेड माइक्रो सेकेंड हो जाएगा ना यार ये, तो यहाँ पे जो आपका आएगा वो आ जाएगा hundred. Just wait for second, क्या आएगा आपका, ये आपका आ जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड माइक्रो सेकेंड आपका टेन की पावर माइनस सिक्स, तो ये टेन की पावर सिक्स अपॉन में हो जाएगा टेन की पावर टू, आपका आ जाएगा यहाँ से टेन की पावर फोर आ जाएगा। टेन की पावर फोर जो आपका होता है, क्या बोलेंगे इसको आप भाई, इसको बोल देंगे आप टेन इंटू टेन की पावर थ्री, यानी क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा टेन किलो हर्ट्ज आ जाएगा आपका। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा भाई, सी आ जाएगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आपका जो सिलेबस है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आपका जो मेजरमेंट है वो भी आपका मान चलिए कि बस ट्रांसड्यूसर, फिर आपका एलसीडी एलईडी आपका एक दिन का है, वो पैनल का है, उस पर जो प्रॉपर्टी जो होती है वो पढ़ना है अपने को, बस बात खत्म। बाकी ट्रांसड्यूसर आपका एक बहुत बड़ा टॉपिक होता है, जो जानते होंगे जानते होंगे, तो आपका वो बहुत ही एकदम लिमिटेड फॉर्म में पढ़ना है, ठीक है, बहुत डीप में नहीं जाना है अपने को, कोई मतलब नहीं उसका बनेगा, टाइम वेस्ट होगा कुछ नहीं। तो Basic Science & Engineering में आपका जो बचेगा आपका बेस्ट फंडामेंटल आपका जो फिजिक्स है वो कराए देंगे आपको पहले, उसके बाद फिर आपका बचेगा बेसिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आपका, बस खत्म। तो जो हमारा टारगेट था उससे तो हम बहुत आगे चल रहे हैं, बहुत ज्यादा फास्ट हो गए हम तो यार, लेकिन अच्छी बात है ना, जितना फास्ट रहेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। सिलेक्शन आपका बहुत जरूरी है यार, इंपॉर्टेंट ये है। तो इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, जो पढ़ाया गया है उसको रिवाइज करिए, रिवाइज नहीं करेंगे मैं तो अपना काम करता जाऊंगा, आगे बढ़ता जाऊंगा, बढ़ता जाऊंगा, दिक्कत आपको होगी। बस सैटरडे संडे में क्या करेंगे ना, जो भी जॉब कर रहे हैं उनके लिए भी एक प्लान लाएंगे बढ़िया, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत कोई समस्या ना आने पाए। बाकी हाँ रिवीजन करते रहिए, बहुत जरूरी है। तो मिलते हैं आपका नेक्स्ट क्लास में, आपका लिसाजूस पैटर्न हम देखेंगे आराम से क्या कैसे होता है, ईच एंड एवरीथिंग ये आपने देखा ही है। और कोई भी दिक्कत है, कोई भी समस्या है, फील फ्री टू आस्क। और जो भैया अभी तक पेड ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, जुड़ जाइए, यहाँ आपको क्लास की इंफॉर्मेशन दी जाती है, प्रॉपर अपडेट की जाती है। उधर मैथ और कंप्यूटर थोड़ा खींचेंगे फटाफट, ताकि वो भी आपका एक लेवल मेंटेन हो जाए, ठीक है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, good night. ध्यान रखिए अपना, आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कहीं कोई दिक्कत हो फील फ्री टू आस्क। जय हिंद, जय Bharat. Okay, bye bye, take care, ध्यान रखिए अपना।